आपका मौजूदा ग्राहक कब किसी और के पास चला जाए, इसका पता नहीं होता। ऐसे में मौजूदा ग्राहक को पूरा सहयोग और मूल्य देने में कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए। समय समय पर उनसे बातचीत करना, उनकी शंकाओं का समाधान करना, उनकी समस्याओं को सुनना और सही समाधान देना उन्हें अपने साथ जोड़े रखने के लिए जरूरी है। रीटारगेटिंग और रीमार्केटिंग तकनीक का इस्तेमाल ग्राहकों को अपने साथ जोड़े रखने के लिए किया जाता है। जब भी कोई नया उत्पाद या सेवा लॉन्च की जाती है तो अपने मौजूदा ग्राहकों तक पहुंचना जरूरी होता है, जिसके लिए रीटारगेटिंग और रीमार्केटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। इन रणनीतियों में सोशल मीडिया के जरिए ग्राहक को जोड़ना, उन्हें अपने नए उत्पाद की विशेषताओं के बारे में बताना, उन्हें अपनी वेबसाइट पर ले जाना और अलग अलग प्लेटफॉर्म पर विज्ञापन दिखाना शामिल है। इन सभी रणनीतियों की मदद से ग्राहक को बार बार टारगेट किया जाता है, वैल्यू दी जाती है और नई जानकारी शेयर की जाती है ताकि वह कहीं और जाने के बजाय आपसे जुड़ा रहे। जैसे जैसे नए उत्पाद की छवि ग्राहक के सामने आती जाती है, उसके दिमाग में एक धारणा बनने लगती है और अगर उसे वह उत्पाद मूल्यवान लगता है तो वह आपसे दोबारा लेन देन करता है। इस तरह सिर्फ एक बार ग्राहक बनाकर चले जाने के बजाय आप उसे बार बार टारगेट करते हैं और अपना नया उत्पाद बेचते हैं। यह योजना बनाना महत्वपूर्ण है कि कोई ग्राहक आपके साथ कितने पैसे का लेन देन कर सकता है या आप उस ग्राहक से कितना राजस्व उत्पन्न कर सकते हैं। इसे ग्राहक जीवन काल मूल्य या सीएलवी कहा जाता है। चार कन्वर्जन मैकेनिज्म और रीटारगेटिंग। नया ग्राहक बनाना जितना मुश्किल है, उतना ही मुश्किल उसे बनाए रखना और हमेशा अपने साथ जोड़े रखना भी है। आज हर व्यवसाय में कोई न कोई प्रतियोगी होता है, जिसके कारण प्रतिस्पर्धा बहुत बढ़ जाती है। यह पता नहीं होता कि आपका मौजूदा ग्राहक कब किसी और के पास चला जाएगा। ऐसे में मौजूदा ग्राहक को पूरा सहयोग और मूल्य देने में कोई कोताही नहीं होनी चाहिए। समय समय पर उनसे बातचीत करना, उनकी शंकाओं का समाधान करना, उनकी समस्याओं को सुनना और सही समाधान देना उन्हें अपने साथ बनाए रखने के लिए जरूरी है। ग्राहकों को अपने साथ बनाए रखने के लिए रीटारगेटिंग और रीमार्केटिंग तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है। जब भी कोई नया उत्पाद या सेवा लॉन्च की जाती है तो उसे अपने मौजूदा ग्राहकों तक पहुंचाना जरूरी होता है, जिसके लिए रीटारगेटिंग और रीमार्केटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। इन रणनीतियों में सोशल मीडिया के जरिए ग्राहक को जोड़ना, उन्हें अपने नए उत्पाद की विशेषताओं के बारे में बताना, उन्हें अपनी वेबसाइट पर ले जाना, अलग अलग प्लेटफॉर्म पर विज्ञापन दिखाना शामिल है।
इन सभी रणनीतियों की मदद से ग्राहक को बार बार टारगेट किया जाता है, वैल्यू प्रदान की जाती है और नई जानकारी साझा की जाती है ताकि वह कहीं और जाने के बजाय आपसे जुड़ा रहे। जैसे जैसे नए उत्पाद की छवि ग्राहक के सामने आती जाती है, उसके मन में एक धारणा बनने लगती है और अगर उसे वह उत्पाद मूल्यवान लगता है तो वह आपसे दोबारा लेन देन करता है। इस तरह एक बार ग्राहक बनाकर फिर छोड़ने के बजाय आप उसे बार बार टारगेट करते हैं और अपना नया उत्पाद बेचते हैं। यह योजना बनाना महत्वपूर्ण है कि कोई ग्राहक आपसे कितने पैसे का लेन देन कर सकता है या आप उस ग्राहक से कितना राजस्व उत्पन्न कर सकते हैं। इसे ग्राहक लाइफटाइम वैल्यू या सीएलवी कहा जाता है। आइए इसे एक उदाहरण के ज़रिए समझते हैं। मान लें कि आपके पास एक हज़ार ग्राहक हैं और आप अलग अलग तरह के उत्पाद बेच रहे हैं। अब मान लें कि 300 ग्राहक आपसे हर साल 500 रुपए में लेन देन करते हैं। 400 ग्राहक आपसे हर साल 300 रुपए में लेन देन करते हैं और 300 ग्राहक आपसे हर साल 500 रुपए में लेन देन करते हैं। 300 500 प्लस 400 300 प्लस 300 150 बटा 1315। ग्राहक जीवनकाल मूल्य सीएलवी 315 रुपए प्रति एक वर्ष। इसका मतलब है कि हर साल आपका ग्राहक औसतन 315 रुपए का लेन देन करेगा। लेकिन अगर ग्राहक औसतन तीन साल तक आपके साथ रहता है तो वह 315 एक्स तीन नौ सौ पैंतालीस रुपए का लेन देन करेगा। सीएलवी जानने से आपको यह अनुमान लगाने में मदद मिलती है कि आपकी लागत प्रति लीड सीपीएल और लागत प्रति ग्राहक अधिग्रहण सीपीए क्या होनी चाहिए। डिजिटल इकोसिस्टम बनाते समय याद रखने योग्य महत्वपूर्ण बिंदु। डिजिटल इकोसिस्टम बनाना जितना ज़रूरी है, उतना ही ज़रूरी है कुछ ऐसे पॉइंट्स को याद रखना जिन्हें नए लोग अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं। ज़्यादातर लोग अपने बिजनेस के हिसाब से इसके अलग अलग कंपोनेंट इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं और सभी स्ट्रेटेजी के बजाय सिर्फ कुछ स्ट्रेटेजी अपनाते हैं। लेकिन डिजिटल इकोसिस्टम एक गाड़ी के चार पहियों की तरह है, जहां अगर एक भी पहिया गायब हो जाए तो गाड़ी आगे नहीं बढ़ सकती। इसी तरह आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि इस सिस्टम को हमेशा पूरी तरह से ऑपरेट किया जाना चाहिए। अगर आप इसका एक भी पार्ट या कंपोनेंट मिस करते हैं तो आपको अपने बिजनेस को बढ़ाने में दिक्कत आ सकती है और उम्मीद के मुताबिक नतीजे मिलने में काफी समय लग सकता है। उदाहरण के लिए, अगर आप ट्रैफिक जनरेशन के लिए विज्ञापन चला रहे हैं तो आपको वेबसाइट पर ब्लॉग भी पब्लिश करने होंगे, YouTube पर प्रासंगिक वीडियो पोस्ट करने होंगे और सोशल मीडिया पर नियमित पोस्टिंग करनी होगी।
डिजिटल इकोसिस्टम के कंपोनेंट को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करने के लिए निरंतरता बनाए रखना बहुत ज़रूरी है। हर बिजनेस ओनर को अपनी कंटेंट मार्केटिंग, ईमेल मार्केटिंग और मुफ्त और सशुल्क विज्ञापन ट्रैफिक जनरेशन स्ट्रेटेजी में निरंतरता बनाए रखने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप चार दिन तक कंटेंट पर काम करें और फिर छुट्टी पर चले जाएं। इससे आपके लीड और ग्राहकों की गंभीरता खत्म हो जाती है और वे आपके पास आने के बजाय किसी और बिजनेस से जुड़ जाते हैं। इकोसिस्टम बनाते समय कई प्लेटफॉर्म, कंपोनेंट और स्ट्रेटेजी का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेकिन सिर्फ उनका इस्तेमाल करना ही काफी नहीं है। बैकएंड पर उनके डेटा का विश्लेषण करना भी बहुत जरूरी है। डेटा एनालिसिस करने से आपके द्वारा लागू की गई स्ट्रेटेजी की पूरी तस्वीर सामने आती है। इसके आधार पर आप बेहतर निर्णय ले सकते हैं और अपनी स्ट्रेटेजी में बदलाव या बदलाव करके उसे समस्या केंद्रित बना सकते हैं। कंटेंट मार्केटिंग के दौरान लोग अक्सर कंटेंट रीपर्पजिंग भूल जाते हैं और हर बार नया कंटेंट तैयार कर लेते हैं। कंटेंट रीपर्पजिंग में आप एक ही कंटेंट को अलग-अलग तरीके से पेश कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, ब्लॉग पोस्ट को YouTube वीडियो में बदलना, अलग-अलग पोस्ट बनाकर उन्हें इंस्टाग्राम और फेसबुक पर पोस्ट करना, ब्लॉग पोस्ट से अलग-अलग सेक्शन उठाकर रील या शॉर्ट्स बनाकर पोस्ट करना आदि। ग्राहक बनाने के बाद उनसे दोबारा बातचीत न करना, उन्हें कम तरजीह देना, हमेशा नए ग्राहक जोड़ने की कोशिश करना और उनसे रिव्यू और रेटिंग न लेना कुछ ऐसी घटनाएं हैं जो अक्सर कई व्यवसायों में देखने को मिलती हैं। ऐसा करने से न केवल आपके मौजूदा ग्राहक नकारात्मक रूप से प्रभावित होते हैं, बल्कि वे भविष्य में किसी को भी आपका नाम सुझाते नहीं हैं। आज भी कई व्यवसाय वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग की मदद से नए ग्राहक जोड़ रहे हैं, लेकिन आपके इस व्यवहार के कारण आपके व्यवसाय की वर्ड ऑफ माउथ मार्केटिंग नहीं हो पाती है, जिससे नुकसान आपको ही होता है। देखने के लिए धन्यवाद। मुझे आपसे सुनना अच्छा लगेगा। नीचे कमेंट में अपने विचार और अनुभव लिखें। और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो लाइक, शेयर और अधिक जानकारी के लिए सब्सक्राइब करना न भूलें।